नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विवेक कुमार सिंह और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Viktip पर। हम बात करने वाले हैं JC Bose University of Science and Technology YMCA Faridabad के बारे में। फाइनली इतने समय बाद इनका जो है कि फिजिकल राउंड का यानी इंस्टीट्यूट लेवल काउंसलिंग का जो शेड्यूल आउट हो चुका है, आप इसमें देख सकते हैं। इसमें बहुत सारे बच्चों को जो है कि नुकसान होने वाला है और फ़ायदा भी कुछ बच्चों को होने वाला है। उसके बारे में पूरा हम डिटेल में बात करने वाले हैं लास्ट में। तब तक पहले मैं आपको बताता हूँ काउंसलिंग शेड्यूल क्या है और कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप मैंने official website ओपन कर रखा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है पॉपअप हो रहा है जो B.Tech institute level counselling, यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं शेड्यूल है और नीचे apply for BTech admission for twenty twenty one, यहाँ पर आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस पर क्लिक करते हैं शेड्यूल पर और आपको एक पीडीएफ जो है कि मिलेगा। तो इस पीडीएफ को जो है कि हम लोग ओपन कर लेते हैं और देखते हैं क्या शेड्यूल होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर schedule for institute level counselling for BTech. तो यहाँ पर अभी लीट के लिए जो है कि नहीं है, तो बीटेक के लिए सिर्फ यहाँ पर होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए जो first first institute level counselling होने वाला है, उनका वेन्यू जो है शकुंतलम हॉल, वहाँ पर आपको देना पड़ेगा, वहाँ पर जाना पड़ेगा, ठीक है। तो डेट यहाँ पर इन्होंने बता रखा है कौन कौन सी कैटेगरी के लिए डेट यहाँ पर होने वाले हैं, चाहे टी एफ डब्ल्यू, के एम और ई डब्ल्यू एस के लिए बाईस को बुलाया है, फिर पहले राउंड के लिए। फिर यहाँ पे आल कैटेगरी के लिए उन्होंने तीन चार स्लॉट दे रखे हैं पहले राउंड में। फिर दूसरे राउंड में उन्होंने फिर से बुलाया हुआ है टी एफ डब्ल्यू के लिए पहले दिन, और उसके बाद फिर कैटेगरी के बाद उन्होंने बुला रखा है। तो आपको जो है कि यहाँ पर बता रखा है कि जो मेरिट लिस्ट है वो बीस नवंबर को है कि यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर डिस्प्ले हो जाएगी। आपको ध्यान रखना है, आपको चेक करना है बीस नवंबर को। <clears throat> अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह के साथ वहाँ पर आपको जो वेरिफिकेशन वगैरह है, रिपोर्टिंग टाइम पर आपको वहाँ पर पहुँच जाना है, जब अगर अगर आपका नंबर वहाँ पर वेरीफाई जो है कि मेरिट लिस्ट में आ जाता है। तो इस पर मतलब कि आपको ये इन्फॉर्मेशन। और बात करते हैं हम अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको आना पड़ेगा फिर से वेबसाइट पर और यहाँ पर यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना पड़ेगा, apply for B Tech twenty twenty one session. तो यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं हम इसको। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए नीचे यहाँ पर आपको अप्लाई करने के लिए आ जाएगा। यहाँ पर देखिए जो है इंस्टीट्यूट लीट के लिए यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आ रखा है। आप लीट के के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर अप्लाई फॉर एडमिशन कर सकते हैं। तो अप्लाई फॉर एडमिशन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक फॉर्म मिलेगा जिसमें आपको एक फ़ी दे रखा है जो नॉन रिफंडेबल फ़ी है। वहाँ पर आपको ये फ़ी पे करने पड़ेंगे, रजिस्ट्रेशन करना है आपका, सिटी वगैरह सब यहाँ पर डिटेल वगैरह डालने हैं, फिर वेरीफाई कराना है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर कर लेनी है, ठीक है। आपको यहाँ पर देखिए स्टेप बता रखा है कौन कौन सी स्टेप है, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कर लेने हैं। अब दोस्तों बात आती है कि जो बच्चों के जो नुकसान हुए हैं और जो कुछ बच्चों के फ़ायदे होने वाले हैं। पहले नुकसान वाली बात करता हूँ। तो जो बच्चे बढ़िया रैंक वाले थे, जिनको YMCA में फिजिकल काउंसलिंग में कॉलेज मिल सकता था, अभी वो बहुत सारे कॉलेज में एडमिशन करा चुके हैं, जैसे डी क्रस्ट में करा चुके हैं, वहाँ पर ये काउंसलिंग जो है लगभग एंड हो चुकी है और फी रिफंड करने का डेट भी जा चुका है। इनकी काउंसलिंग बहुत पहले से ही स्टार्ट हो चुकी थी, जेजीयू की, यहाँ पर देख लीजिए एमडीयू वगैरह की, तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट में जो है कि बच्चे जो है कि एडमिशन ले चुके हैं, उनका फ़ी रिफंड होने का भी चांस नहीं है। तो उन बच्चों के लिए तो बहुत ज़्यादा नुकसान है। लेकिन अगर उन बच्चों को मैं सजेशन देना चाहूँगा कि अगर आप अपने इंस्टीट्यूट से बात करें कि सर आ, मेरा जो अभी फिजिकल राउंड में अभी वहाँ पे मैंने फिल किया, अगर वहाँ पे मेरा मेरिट लिस्ट में ना आ जाता क्या मेरा फ़ी रिफंड हो जाएगा नहीं किसी भी, अगर ऐसा तो हो जाना चाहिए क्योंकि यार एक ही स्टेट के कॉलेज हैं, वहाँ पर एक ही जो गवर्नमेंट है एक ही तरीके से रूल करती है, तो फिर भी वहाँ पर जो डिफरेंस है बच्चों का। अब YMCA जो है कि एक टॉप गवर्नमेंट कॉलेज है, यहाँ पर अच्छा से मिल सकता है, मतलब अच्छा प्लेसमेंट होता है, कॉलेज अच्छी है, तो यार जो डिजर्व करते हैं उनको बच्चों को तो वहाँ पर मिलना ही चाहिए। तो लेकिन दिक्कत यहाँ पर ये हो गई है, तो जो बच्चे मतलब शेड्यूल लेट आने पर ऐसा दिक्कत हो गया, बहुत बच्चे एडमिशन ले चुके हैं। अब उन बच्चों के लिए फ़ायदा होने वाला है जिसने कई किसी भी तरीके से कई डॉक्यूमेंट से गलती से या फिर किसी तरीके से उनका एडमिशन कहीं पे नहीं हो पाया, तो उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। क्योंकि जो बढ़िया बच्चे थे वहाँ पर, जो मतलब अच्छे रैंक वाले बच्चे थे, उनका तो एडमिशन कहीं ना कहीं हो चुका है, तो आपको एक चांस मिल गया है आपको एडमिशन लेने का, तो इस चांस को जो है कि छोड़िए मत और ज़रूर उसको एक्वायर कीजिए, ठीक है। और दूसरे स्टूडेंट दूसरे स्टेट के स्टूडेंट के बच्चों के लिए ऑप्शन मिल गया है, जैसे यूपी के स्टेट के अभी काउंसलिंग चल रही है, अगर उनको अपना कॉलेज जो है पसंद नहीं आया है, एक बढ़िया कॉलेज लेना चाहते हैं, तो आप एक बार ज़रूर YMCA में ट्राई कर सकते हैं। लेकिन आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आपको जो अगर आप स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं, अदर स्टेट में आप एडमिशन ले रहे हैं, तो आपको नहीं मिल मिलने का जो चांस है कम है। मैंने एक वीडियो बना रखा है, वहाँ पे स्कॉलरशिप मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है। मैंने एक वीडियो बना रखा है अदर स्टेट के लिए कि आपको स्कॉलरशिप मिलेगा या नहीं मिलेगा, <clears throat> और साथ में आपको TFW कोटा भी नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ें हैं। बाकी अगर आपके पास फाइनेंशियल कोई दिक्कत नहीं है तो आप यहाँ पर एडमिशन के लिए ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया कॉलेज होने वाला है। तो इस तरीके से जो इनका जो मतलब कि एक तरीके से इतना लेट शेड्यूल जारी करने का जो है कि एक प्रॉफिट इन बच्चों को कुछ हुआ है, कुछ बच्चों ज़्यादा ज़्यादा बच्चों को जो है घाटा ही हुआ है। तो इनको जो है कि पहले एक साथ जो है काउंसलिंग स्टार्ट करानी चाहती चाहिए थी, जब जैसे कि मतलब सब जो है कि एडमिशन ले सके प्रॉपर। बाकी तो ये जो आपको अगर एडमिशन लेना अभी अभी करना है तो आप यहाँ पे जो है कि एडमिशन के लिए फॉर्म भर सकते हैं और मेरिट लिस्ट में आप अपना चेक कर सकते हैं। तो यह था दोस्तों आज का वीडियो। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। बात करने के लिए मैंने एक गूगल फॉर्म दे रखा है, वहाँ पर जाकर आप बात कर सकते हैं। तो यही सब चीज़ें हैं। बाकी आप हेल्प डेस्क, इनको इन्होंने हेल्प डेस्क दे रखा है YMCA ने, तो आप वहाँ पे हेल्प डेस्क में भी बात कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो ये सब सारी चीज़ें हैं। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।